दोस्तों, आज की कहानी एक ड्राइवर की कहानी है, जिसके पैसेंजर्स उसे फेंकू समझते हैं। उसे उन्हें एक मंजिल तक पहुंचाना है, लेकिन ये कोई आम सफर नहीं होने वाला। Out of the world experience है। अंत तक बने रहें। कहानी की शुरुआत होती है एक जंगल में, जिसके बीचों बीच एक कच्ची सड़क जा रही है। एक विदेशी दंपत्ति वहां ट्रैकिंग करने गया था और वो अपना रास्ता भटक गए थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा किस तरफ बढ़ा जाए। आगे सड़क पर धुंध होती है और उन्हें उस धुंध में एक परछाई सी नजर आती है। परछाई का आकार एक औरत का होता है। वो उनकी तरफ बढ़ती है और अचानक से उनके बहुत करीब आ जाती है। वो दोनों घबरा जाते हैं। औरत बुरी तरह से जख्मी लगती है। आदमी कहता है शायद उसे मदद की जरूरत है। औरत उसे रोकने की कोशिश करती है, आदमी नहीं मानता। घायल औरत आदमी को जकड़ लेती है। यहां से हम पहुंचते हैं एक पुरानी सी वैन के पास, जिसका मालिक उसे बड़े प्यार से चमकाकर घर से बाहर निकालता है। कुछ ही देर में एक पैसेंजर उसके पास बैठी होती है, क्रॉस को जकड़े हुए। उसे ड्राइवर की बकवास में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन ड्राइवर रुकने का नाम ही नहीं लेता। औरत पीछे मुड़ के उसकी वैन को चेक करती है, जो उसके घर जैसी ही लगती है। उसके बहुत कुरेदने पर औरत बताती है कि वो मैक्सिको से है। ड्राइवर का नाम Carlos Blasco है। औरत को उसकी बातों में अब भी इंटरेस्ट नहीं है, वो अपने कानों में ईयर प्लग लगा लेती है। बड़बोले ब्लास्को को ये पसंद नहीं आता। जब पैसेंजर कार्लोस से बातें नहीं करती तो वो फोन पर लग जाता है अपने दोस्त के साथ, जो उसको बताता है कि उसके एरिया में आकाश में एक बहुत तेज रोशनी को देखा गया है। कार्लोस वैन को एक घर के पास रोकता है, जिसमें से Lidia और उसकी बेटी Marta निकलते हैं। Lidia को कार्लोस की वैन को देख के हैरानी होती है क्योंकि वो पुरानी थी। कार्लोस कहता है कि उसकी वैन पुरानी नहीं है, एक्सपीरियंस्ड है और उसको रास्ते में उसकी अहमियत समझ में आ जाएगी। अपनी टांगों को सीधा करने के लिए मैक्सिकन पैसेंजर भी वैन से बाहर निकल आती है। Marta उसकी हाई का भी जवाब नहीं देती। सामान रखते हुए कार्लोस की वैन में से एक बुल फाइटर की तलवार निकलती है। वो Lidia को बताता है कि जवानी में वो एक बुल फाइटर हुआ करता था। बातों बातों में कार्लोस ये भी बताता है कि उसका जन्मदिन 25 दिसंबर को होता है और उसे बुल फाइटिंग रोकनी पड़ी अपनी एक आंख गंवाने की वजह से। इसके बाद कार्लोस Lidia और Mariela का इंट्रोडक्शन करवाता है और उसे बताता है कि वो दोनों एक ही गांव जा रही हैं। Marta वैन के पीछे बैठने से इनकार कर देती है और माँ बेटी में बहस शुरू हो जाती है। कार्लोस उन्हें याद दिलाता है कि उन्हें उसी रात वलगार्दे पहुंचना है। आखिरकार Lidia को ही हार माननी पड़ती है। वैन निकलने पर हमें पता चलता है कि उनका घर सेल पर है। कार्लोस सिगरेट निकालता है तो Marta उसे रोक देती है। वो कहती है कि अगर उसने सिगरेट पी तो वो उसकी गाड़ी में उल्टी कर देगी। Marta उसकी नकली आंख की तरफ देखती है तो कार्लोस फिर से बताता है कि जवानी में वो एक बुल फाइटर हुआ करता था और बुल फाइट में उसने अपनी एक आंख खो दी।
Marta कहती है वो झूठ बोल रहा है और वो झूठ को पकड़ने में माहिर है। कार्लोस पूछता है कैसे? अब मार्ता उसे अपना जला हुआ चेहरा दिखाती है। कार्लोस कहता है कि ये सिगरेट पीने की कोशिश में हुआ होगा, उसने अपनी पहली सिगरेट जलाई होगी और उसका लाइटर फट गया, इसलिए वो सिगरेट्स को नापसंद करती है। लीडिया उसे अपनी बकवास बंद करने को कहती है और पूछती है कि उसने वैन में शील्ड क्यों लगा रखी है। कार्लोस बताता है उसकी वैन में पेस्ट कंट्रोल हुआ था और उसकी बदबू को दूर रखने के लिए उसने स्क्रीन लगवाया था और बाद में उसे इसलिए नहीं निकलवाया क्योंकि कई पैसेंजर्स को इन्फेक्शन होता है जिससे वो बचना चाहता है। लीडिया मारिएला से कहती है कि वो कार्लोस की कंप्लेन करेगी। मारिएला कहती है कि उसे सिर्फ एक बैड रिव्यू लिखने की जरूरत है। वैन में कैसेट्स को देखकर मार्ता कहती है कि लगता है वो भूल गया है कि अब वो डिजिटल एज में है। कार्लोस कहता है कि कैसेट्स की बात कुछ और ही होती है, वो क्या जाने। आखिरकार मार्ता एक कैसेट पसंद करती है। कार्लोस कहता है कि वो उसकी पसंद को प्ले नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके रिकॉर्डर में पहले से ही एक कैसेट फंसी हुई है जो शायद नेसा को पसंद है। नेसा यानी कि वेनेसा, उसकी प्यारी वैन। सफर के साथ साथ कार्लोस की बकवास सुनकर लीडिया और मारिएला उसे और ज्यादा नापसंद करने लगती हैं। लीडिया मार्ता से टॉफी मांगती है तो कार्लोस उन्हें अपना सीक्रेट डोर दिखाता है। आगे बढ़ने पर कार्लोस हाईवे से उतर जाता है। औरतों के पूछने पर वो बताता है कि वो ऐसा टोल बचाने के लिए कर रहा है और यहाँ सीनरी भी अच्छी देखने को मिलेगी। सड़कों के बारे में लीडिया की जानकारी को देखकर कार्लोस उससे पूछता है कि क्या वो वलगार्दे से है। लीडिया बताती है उसका एक्स हस्बैंड वलगार्दो से था। मार्ता अपने पिता के पास ही रहने जा रही है और वो लीडिया से नाराज है। तभी कार्लोस को आगे धुंध नजर आती है। बाहर अजीब सी दुर्गंध होती है और सड़क पर कोई अजीब सी चीज पड़ी होती है और सड़क के किनारे उस अजीब सी चीज का एक बड़ा हिस्सा। उनमें से कोई भी नहीं जानता कि वो क्या था। कार्लोस से कहता है कि लगता है वो अंतरिक्ष से गिरी हुई कोई चीज है। मार्ता को सड़क किनारे उसका सांस लेता हुआ भाग नजर आता है। वो उसको छूना चाहती है। उस चीज में से एक अजीब सा कांटा निकलकर उसकी उंगली में घुस जाता है। लीडिया के कहने पर भी मार्ता उसे अपना घाव नहीं दिखाना चाहती। कार्लोस एक लकड़ी लेकर उस चीज का निरीक्षण करने लगता है और कहता है कि बेहतर होगा कि वो उसे हाथ ना लगाएं। उसे आगे बढ़ने में ही समझदारी नजर आती है। आगे जंगल में उसी तरह की अजीब सी चीज और जगहों पर भी पड़ी होती है जिसमें से धुआं निकल रहा होता है। कार्लोस कहता है कि उसे विश्वास नहीं हो रहा कि उन्होंने बाहरी दुनिया का कोई अंश देखा। मारियाला वैन से नहीं उतरी थी। जब वो नींद से जागती है तो लीडिया को उसका विग नजर आता है। वो समझ जाती है कि मारियाला को कैंसर है और कीमोथेरेपी की वजह से उसके बाल उतर गए हैं। मार्था अपना नाखून चबाने लगती है तो कार्लोस उसे कहता है कि उसकी उंगली में से खून रिस रहा है। मारियाला बताती है कि वो खुद भी एक नर्स है और उसने बहुत से कैंसर पेशेंट्स की देखभाल की है। जब उसकी तबीयत बिगड़ने लगी तो कभी उसने सोचा नहीं था कि उसको भी कैंसर होगा। मार्था की तरह वो भी वलगार्दे अपने पिता को मिलने जा रही है और मार्ता की तरह उसके पिता ने भी उसकी मां को छोड़ दिया था। लीडिया बताती है कि मार्ता के चेहरे का निशान उसके पिता की देन था। मार्ता जब पांच साल की थी तो उसके पिता ने शराब पीकर उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट कर दिया था, जिसकी वजह से गाड़ी झुलस गई थी, लेकिन वो दोनों बच गए। लीडिया मार्ता को उसके पिता के पास इसलिए छोड़ रही है क्योंकि वो दस महीने के लिए लंदन काम करने जा रही थी। गाड़ी के कैसेट रिकॉर्डर में म्यूजिक अचानक से बजना शुरू हो जाता है और बातों ही बातों में कार्लोस बताता है कि एक जमाने में वो बहुत अच्छा इलेक्ट्रिक गिटार भी बजाता था। उसका एक बैंड भी था जिसका नाम था वन आइड लिविंग डेड। तभी गाड़ी का कैसेट रिकॉर्डर एक बार फिर से फंस जाता है। कार्लोस का ध्यान भटक जाता है। मार्ता अपनी उंगली से सम्मोहित लगती है। कार्लोस के ये बताने पर लीडिया घबरा जाती है। कार्लोस का ध्यान सड़क से हट जाता है और मारियाला को सड़क पर एक औरत नजर आती है। इससे पहले कि वो कार्लोस को सचेत कर सके, कार्लोस उसको ठोक देता है। मारियाला उसे गाड़ी रोकने के लिए कहती है, लेकिन कार्लोस रुकना नहीं चाहता। मार्ता दोबारा होश में आ जाती है और चिल्लाने लगती है। मारियाला कहती है कि अगर कार्लोस ने गाड़ी नहीं रोकी तो वो पुलिस को उसकी रिपोर्ट कर देगी। लीडिया अपनी बेटी को लेकर परेशान होती है। आखिर ना चाहते हुए भी कार्लोस को गाड़ी मोड़नी पड़ती है। सड़क पर उसी ट्रैकर की लाश पड़ी होती है जिसे हमने कहानी के शुरू में जंगल में देखा था। मारियाला कहती है कि उस औरत में शायद थोड़ी सांसें अब भी बाकी है। लीडिया एम्बुलेंस को फोन करने की कोशिश करती है तो उसके फोन में करंट लगता है। कार्लोस कोशिश करता है तो उसके फोन में भी करंट लगता है। कार्लोस कहता है कि सब जानते हैं कि वो एक एक्सीडेंट था, उसमें उसकी कोई गलती नहीं है। इन सबसे हटकर मार्ता का ध्यान अब भी अपनी उंगली के घाव में होता है जिसमें से एक कीड़ा निकलने लगता है। दोनों औरतें समझ जाती हैं कि घायल औरत विदेशी है। वो उससे अंग्रेजी में बात करने की कोशिश करती हैं। लीडिया और मारियाला उस औरत को हॉस्पिटल ले जाना चाहते हैं। लीडिया कार्लोस को बताती है कि मारियाला एक नर्स है। वैन के वहां से निकलने पर मारियाला उस औरत को वैन के पिछले हिस्से में फर्स्ट एड देने लगती है। कार्लोस वैन को हॉस्पिटल की तरफ मोड़ लेता है। वैन के पीछे घायल औरत अचानक से मारियाला का हाथ मरोड़ने लगती है। वो होश में आ जाती है और मारियाला पर हमला कर देती है। वैन के आगे मार्ता अपने ख्याल में ही खोई होती है। वैन में अब कुछ भी सही नहीं लगता। मारियाला का विग गिर जाता है। कार्लोस और लिडिया आपस में लड़ रहे होते हैं। घायल औरत के मुंह से एक तरल पदार्थ निकलने लगता है। कार्लोस और लिडिया को चुप कराने के लिए मार्ता गाना लगा देती है। पीछे वैन में विदेशी औरत मारियाला की गर्दन में अपने दांत गाड़ देती है। कार्लोस को लिडिया की बेटी की हरकत से बहुत मजा आता है। वैन के पीछे मारियाला के चेहरे पर अजीब से बदलाव आने लगते हैं। लिडिया के फोन पर आखिरकार सिग्नल आने लगता है। वो मारियाला को इसके बारे में बताती है और तभी मारियाला पीछे से उस पर झपट पड़ती है। वैन में म्यूजिक और स्क्रीन के कारण आगे कैबिन में कार्लोस और मार्ता को कुछ पता ही नहीं चलता। अपनी जान बचाने के लिए लीडिया मरी हुई औरत की तरफ अपना हाथ बढ़ाती है और उसके हाथ में एक तरल पदार्थ आ जाता है जिसे वो उठाकर वैन की स्क्रीन पे दे मारती है। पीछे मुड़ने पर कार्लोस और Marta को अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं होता। कार्लोस वैन छोड़कर भाग जाता है। मारला अपनी माँ को खींचकर बाहर निकालने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसकी उंगली का घाव उसे दर्द देने लगता है। वैन के पीछे मारियाला अपनी जुबान Lidia के कान में डाल देती है और तभी कार्लोस वापस आ जाता है। वो वैन के पीछे से एक इलेक्ट्रिक गिटार निकालकर मारियाला पर हमला करने लगता है। उसने इलेक्ट्रिक गिटार के बारे में झूठ नहीं कहा था। आखिरकार वो Lidia को मारियाला के चुंगल से निकाल ही लेता है। वो तीनों वैन को छोड़कर जंगल में भाग जाते हैं। मारिएला वैन से निकलने के लिए छटपटाने लगती है और आखिरकार वो वैन से निकलने में कामयाब हो ही जाती है और एक जानवर की तरह सड़क पर चारों पैरों पर दौड़ने लगती है। थोड़ा और आगे बढ़ने पर कार्लोस कहता है कि उनके लिए यही अच्छा रहेगा कि वो अलग अलग रास्ते जाए, Marta अपनी माँ के साथ और कार्लोस अकेला, ताकि मैरिएला उन सबको एक साथ ना पकड़ पाए। अलग होने से पहले कार्लोस उन्हें एक चाकू भी पकड़ा देता है। कार्लोस भागकर एक पेड़ पर चढ़ जाता है। Marta की उंगली अब पहले से ज्यादा दर्द करने लगती है। वो अपनी माँ से मदद मांगती है। मारिएला रेंगती हुई कार्लोस के पेड़ के नीचे पहुंच जाती है। Lidia कार्लोस के चाकू की मदद से Marta की उंगली में से वो कीड़ा निकाल देती है। मारिएला उसकी चीख सुन लेती है। उसके निकलते ही कार्लोस भी पेड़ से नीचे गिर जाता है। Lidia किसी तरह Marta की चीख को दबा देती है। मारिएला उनके फोन तक पहुंच जाती है और वो कीड़ा उसकी उंगली में घुस जाता है। मारिएला की आवाज को अपनी तरफ बढ़ता हुआ सुनकर Lidia Marta से कहती है कि अब उन दोनों को भी अलग होना होगा। वो Marta को आगे बढ़ने के लिए कहती है और बताती है कि वो जंगल में रुककर मारिएला को रोकेगी। Marta अपनी माँ से कहती है कि वो उसकी पहले की बेरुखी की ऐसी सजा उसे ना दे। Lidia कहती है कि एक माँ अपनी बेटी से कभी भी नफरत नहीं कर सकती। जाते जाते वो अपनी माँ से कहती है कि उसे वादा करना होगा कि वो उसके लिए जिंदा रहेगी। दूसरी तरफ मारिएला अब पूरी तरह से चार पैरों पर चलने वाली एक खतरनाक प्राणी में बदल चुकी थी। उसकी डरावनी आवाजें पूरे जंगल में गूंजने लगती हैं। आगे बढ़ने पर Marta को कार्लोस मिलता है, जो पेड़ से गिरकर घायल हो गया था। उसके सिर के पीछे एक बड़ा सा घाव हो गया था। आखिरकार मारिएला Lidia को पकड़ ही लेती है। वैन के नजदीक पहुंचने पर कार्लोस और Marta को Lidia की चीख सुनाई देती है। कार्लोस Marta को समझाने की कोशिश करता है कि उसका वहां रहना ठीक नहीं है। वो उससे वहां से निकलने की भीख मांगता है और तभी Marta मारियाला को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखती है और वैन की तरफ दौड़ती है। वैन के निकलते ही हम देखते हैं कि वो मारियाला नहीं, घायल Lidia थी। Marta कहती है कि वो चीज तुम्हारे अंदर दाखिल होकर तुम्हारे शरीर में रहने लगती है। कार्लोस कहता है इसका मतलब वो एक पैरासाइट है। कार्लोस कहता है उसे पहले ही शक था कि जिस चीज को उन्होंने पहले जंगल में देखा था वो एक यूएफओ था। वो पैरासाइट पहले ट्रैकर के शरीर से निकलकर मारियाला के शरीर में दाखिल हो गया था और अब वो Lidia में था। कार्लोस मार्ता से कहता है कि उसकी माँ एक साहसी औरत थी जो अपने बेटी के खातिर अकेले जंगल में रुक गई। जब ऐसा लगता है कि सब कुछ सामान्य हो गया, हम देखते हैं कि वैन का तेल लीक करने लगा है और अगला गैस स्टेशन 15 किलोमीटर दूर है। किसी तरह वैन पास के गांव तक पहुंच ही जाती है। कार्लोस वहां अक्सर आया करता था और वो गैस स्टेशन के मैनेजर को भी जानता है। मार्ता कहती है उसे पेशाब की बदबू आ रही है। कार्लोस कहता है पेशाब, और तब उसे आभास होता है कि डर के मारे उसका ही पेशाब निकल गया था। वो कहता है कि वैन में जो चीज आकर गिरी है ये उसकी बदबू है। चढ़ाई पर तेल खत्म होने की वजह से नैसा पीछे गिरने लगती है। अब वो दोनों धक्का मारकर उसे चढ़ाई पर ऊपर ले जाते हैं। पेट्रोल पंप पर पहुंचने पर कार्लोस देखता है कि नैसा में से तेल लीक हो रहा है। पंप का अटेंडेंट एक नोटिस लिखकर वहां से गायब होता है। कार्लोस जानता है कि वो जल्दी वापस नहीं आने वाला है। ये सुनकर मार्ता घबरा जाती है। कार्लोस कहता है कि उसे घबराने की कोई जरूरत नहीं, वो उसके साथ है। वो वैन के टैंक को टेप से सील कर देता है। वो मार्ता को कहता है कि वो चुपचाप वैन में बैठ के सभी दरवाजे लॉक कर ले, उसे गांव में जाकर तेल लाना होगा। वो कहता है कि अटेंडेंट जब वापस आएगा तो वो उसकी वैन को पहचान लेगा और उसके कहने पर टैंक को फुल भी कर देगा। जाते जाते वो मार्ता को लाइट ऑफ करने को भी कहता है। मार्ता उससे पूछती है वो वापस तो आएगा। कार्लोस कहता है कि उसके लिए नहीं तो कम से कम नेसा के लिए तो वो जरूर वापस आएगा। कार्लोस को गांव में कोई भी नजर नहीं आता और फिर उसकी नजर एक कार पर पड़ती है। मजबूरी में उसे उस कार के टैंक से तेल खींचना पड़ता है। दूसरी तरफ मार्ता को वैन के साइड मिरर में अपनी मां नजर आती है। वो सांस रोककर वैन में दुबक जाती है। Lidia अब पूरी तरह से उस ट्रैकर के रूप में बदल चुकी थी और तभी पेट्रोल पंप का अटेंडेंट वापस आ जाता है। मौका मिलते ही कार्ला गाड़ी के नीचे छुप जाती है और Lidia को अटेंडेंट पर झपटते हुए देखती है। अटेंडेंट को दो हिस्सों में बांटकर वो एक बार फिर से वैन की तरफ बढ़ने लगती है। आखिरकार कार्लोस को गांव में एक बिल्ली नजर ही आ जाती है जो खून में सनी होती है। उसका पीछा करने पर कार्लोस देखता है कि घर के अंदर टीवी के सामने बिना सर की लाश पड़ी होती है। कार्लोस पेट्रोल लेकर वहां से भागता है। Lidia जोर जोर से वैन को खोलने की कोशिश करने लगती है। कार्लोस के लौटने तक Lidia वहां से निकल जाती है। मार्ता उसे बताती है कि Lidia वहां आई थी। वो बहुत घबराई होती है और कार्लोस से कहती है कि उन्हें जल्द से जल्द वहां से निकल जाना चाहिए। Lidia वैन की छत पर छुपी होती है। पेट्रोल चूसने की वजह से कार्लोस वैन में अजीब अजीब सी आवाजें निकालने लगता है और मार्ता डर जाती है। अपने शक को दूर करने के लिए वो उससे पूछती है कि कार्लोस के बैंड का नाम क्या था। कार्लोस बताता है वन आइड लिविंग डेड। अब मार्ता को विश्वास होता है कि कार्लोस सही सलामत था। इतना ही नहीं, वो कार्लोस के घाव पर बैंडेज भी लगाती है।
उसी वक्त बरसात भी शुरू हो जाती है और लीडिया वैन की छत को ठोकने लगती है। कार्लोस जोर की ब्रेक लगाता है और लीडिया को बार बार वैन के नीचे कुचल देता है। वैन के निकलते ही टूटी फूटी लीडिया एक बार से फिर उठ खड़ी होती है। आगे बढ़ने पर कार्लोस कहता है कि अगर उन दोनों को अलग होना पड़ जाए और वो दोबारा मिलें तो उनके पास एक सेफ पासवर्ड होना चाहिए, ये जानने के लिए कि वो दोनों सलामत हैं। और वो सेफ वर्ड होता है पासो दोबले, कार्लोस का फेवरेट म्यूजिक। अचानक से कार्लोस को सब धुंधला नजर आने लगता है। उसे पानी की जरूरत होती है और तभी वैन के पीछे एक परछाई आती है। कार्लोस कहता है कि उसकी माँ वापस आ गई है और वाकई ही लीडिया वैन के पीछे होती है। कार्लोस बेहोश हो जाता है। Marta किसी तरह हिम्मत करके कार्लोस के लिए पानी लेने जाती है। लीडिया सीट पर चढ़कर स्क्रीन से चिपकी होती है। उसके मुंह से लार टपक रही होती है। Marta किसी तरह पानी की बोतल तक पहुंच जाती है। लीडिया नीचे देखने लगती है तो कार्लोस जाग जाता है। लीडिया अपना सर स्क्रीन पर मारकर उसे तोड़ने की कोशिश करने लगती है। अब लीडिया वैन की सीक्रेट खिड़की से अपनी जुबान कैबिन की तरफ बढ़ाना शुरू करती है और कार्लोस की गर्दन को जकड़ लेती है। Marta पानी लेकर कैबिन में पहुंच जाती है। वो कार्लोस को छुड़ाने की असफल कोशिश करने लगती है। तभी उसका ध्यान लाइटर पर जाता है। Marta लाइटर से उसकी जुबान को जला देती है। चीखती हुई लीडिया अपनी जुबान वापस खींच लेती है और कार्लोस को एक बार फिर से सांस आ जाती है। लीडिया उसकी खिड़की के बाहर खड़ी होती है और अपना सर मारकर उसकी खिड़की का कांच तोड़ देती है। Marta लीडिया को माँ बोलकर पुकारती है, लेकिन लीडिया अब एक अलग ही प्राणी बन चुकी थी। वो Marta पर झपट पड़ती है और उसी वक्त कार्लोस गाड़ी का एक्सेलरेटर दबा देता है। लीडिया दौड़कर गाड़ी का पीछा करने लगती है और कूदकर एक बार फिर से उसमें दाखिल हो जाती है और आखिरकार वो गाड़ी के स्क्रीन को तोड़ने में भी कामयाब हो जाती है और Marta को पीछे खींच लेती है। कार्लोस के पास Marta को बचाने का अब एक ही तरीका होता है, उसे Marta और नेसा के बीच में एक को चुनना होगा। कार्लोस गाड़ी की स्पीड बढ़ाता है और उसे एक पेड़ में दे मारता है। पेड़ से भिड़ते ही सब चकनाचूर हो जाता है। होश में आने पर कार्लोस गाड़ी को पलटी हुई पाता है। गाड़ी के पीछे Marta बेहोश पड़ी होती है। कार्लोस उसे खींचकर बाहर निकालने लगता है। बाहर निकलते ही Marta बोलती है, पासो दोबले, यानी कि वो पूरी तरह से सुरक्षित थी। कार्लोस उससे पूछता है क्या वो ठीक है। Marta कहती है कि इस बार वो जली नहीं। और उसी वक्त लीडिया अपनी जुबान से Marta को पीछे खींच लेती है और Marta के कान को काटने लगती है। अब कार्लोस एक बुल फाइटर की तरह उसे ललकारता है और लीडिया को कहता है कि वो बच्ची को छोड़ उसके पास आए। लीडिया उस पर एक सांड की तरह झपटती है और कार्लोस एक एक्सपीरियंस बुल फाइटर की तरह उसे चकमा दे देता है। अभी वो खुशी मना ही रहा होता है जब Lidia उस पर कूद पड़ती है और अपनी जुबान उसके मुंह में डालने लगती है। इससे पहले कि वो कार्लोस को संक्रमित कर सके, Marta बुल फाइटर की तलवार उसकी खोपड़ी में घुसा देती है। बेवकूफ से दिखने वाले कार्लोस की कोई भी कहानी झूठी नहीं थी। उन दोनों के आगे बढ़ते ही Lidia में से वो जीव निकल आता है जो इस सारे फसाद की जड़ था, वो एलियन। जाते जाते कार्लोस उसे आग के हवाले कर जाता है और तभी नेसा का कैसेट रिकॉर्डर एक बार फिर से अपने आप बजने लगता है। कार्लोस Marta से कहता है कि नेसा उन्हें गुड बाय कह रही है और जाते जाते उन्हें उसके लिए एक आखिरी डांस करना चाहिए। और तभी नेसा की फंसी हुई टेप बाहर निकल आती है। दिन चढ़ने पर वो एक रेस्टोरेंट बार तक पहुंच जाते हैं। अंदर जाने पर उन्हें कोई भी नहीं मिलता। पूरा बार खाली होता है। कार्लोस कहता है कि उसे बुरी तरह से एक ड्रिंक की जरूरत है। Marta कहती है उसे वॉशरूम जाना है। कार्लोस अपने ग्लास में शराब डालने लगता है और नीचे बारमैन का सर कटा हुआ धड़ पड़ा होता है। आखिरकार कार्लोस को अपनी आखिरी सिगरेट पीने का मौका भी मिल जाता है, लेकिन जैसे ही वो सिगरेट सुलगाने जाता है, कुछ लोग बार में दाखिल हो जाते हैं। अंदर वॉशरूम में Marta की उंगली पर तरल पदार्थ गिरने लगता है। वो पूरा का पूरा गांव संक्रमित हो चुका था और वॉशरूम में Marta भी। कार्लोस का दिन अभी खत्म नहीं हुआ था और ना ही उसकी लड़ाई।